नमस्कार, new corbett samachar में आपका स्वागत है। आइए देखिए आज की ताज़ा खबर। उत्तराखंड में चार दिन से हो रही बारिश ने कोहराम मचा दिया है। रामनगर विधानसभा के ग्रामीण क्षेत्र मालधन में अब हालात ये हैं कि लोगों के घरों में पानी भर गया है। खाने पीने की सामग्री पानी में भीग कर खराब हो गई है। आम जनता का आलम यह है कि ना घरों में खानों को है और ना सोने की जगह है। साथ ही किसानों की धान की पकी हुए फसलों में पानी भरने से फसल नष्ट होने की कगार पर है और रोजी रोटी का संकट मंडराने लगा है। आज जब राजस्व विभाग की टीम मालधन में हालात का जायजा लेने पहुँची तो उसको भी ग्रामीणों के गुस्से का सामना करना पड़ा। अभी तक राजस्व की टीम ने 38 घरों का मुआयना कर लिया है। अभी राजस्व विभाग की टीम ग्रामीणों के दैवीय आपदा से हुए नुकसान का आंकलन करने में लगी हुई है। राहुल कांडपाल ने बताया कि सड़कों पे पानी भर गया है। सुबह से ही लोग आ जा नहीं पा रहे थे और खाने पीने का सामान तक नहीं ला पा रहे थे और तमाम लोगों के घरों में पानी घुस गया है, खाने पीने का सामान भीग गया है, लोगों की फसलें बर्बाद हो चुकी हैं। मैं सरकार से अनुरोध करूँगा कि मुख्यमंत्री राहत कोष से जितना भी मुआवजा हो देना चाहिए। उपजिलाधिकारी से हमारी बात हुई तो उन्होंने कहा कि हम पटवारी को भेज रहे हैं, क्षेत्र में लोगों का जितना भी नुकसान हुआ है उसका जायजा लेंगे और जितना भी नुकसान हुआ है उसका मुआवजा देंगे। आप लगातार देखते रहिए new corbett samachar मालधन से। new corbett samachar के लिए सलीम अहमद साहिल की यह विशेष रिपोर्ट। चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
हमारे घरों में पानी घुस रहा है, बाथरूमों में पानी घुस रहा है, दूसरे के घर में हम कब तक जाएँ? उस नाली के कारण आज तक वो नाली बनी नहीं है, कितने टाइम से आधी अधूरी। ये मेरी दीदी है पड़ोस की, इनका लड़का उसमें डूब के मर गया है। अब कोई बच्चा मर जाएगा तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? हम चाहते हो नाला भरान हो, लोगों के घरों में पानी आने से रुके और नाली का पूरा निकास हो। लोगों के घरों में इतना पानी घुस रहा है, लोग अपने घर में नहीं रह पा रहे।
जो नाला जो नाला नीचे है उसको जरा ऊपर को कर दें।
मेरी दीदी विकलांग है, वो कहाँ जाएगी? हम लोग तो दूसरों के घर में चले भी जाएँगे, वो कहाँ जाएगी?
जरा नाले को ऊँचा करके उसके ऊपर सीमेंट डाल दो हमारी समस्या यही।
नाली बनाई जाए और नाला भरा जाए हमारे।
पत्रकार महोदय, विगत दो तीन दिन से उत्तराखंड सरकार के द्वारा और हमारे जिलाधिकारी महोदय द्वारा हाई अलर्ट जारी किया था, जिसमें ये हमारे पंचायत क्षेत्र है शिवनाथपुर पुरानी बस्ती। यहाँ पर आप देख ही रहे हैं कि कितना पानी भर गया, सड़कों पर पानी आने जाने पे सुबह से बिल्कुल लोग आ जा नहीं पा रहे थे और जो खाने का सामान वो भी नहीं ला पा रहे थे। लोगों के, तमाम लोगों के घर में यहाँ पानी घुस गया। हम, मैं और मेरे ग्राम प्रधान महोदय हम साथ में जा कर के लोगों के घर घर गए और जिन लोगों का भारी नुकसान हुआ है, जिन घरों में पानी घुस गया, उनके सामान बिल्कुल खाने का जो था सब भीग चुका है। और ये हालात हैं कि आज जो मेन है, जो फसलें हैं लोगों की, वो सब बर्बाद हो चुकी हैं और आम आदमी बिल्कुल त्रस्त है इस बारिश से। जी देखिए, पूर्व में तो आप लोगों को पता है कि बारिश नहीं हो पाई थी, ना होने के कारण जब बरसात का मौसम था तो यहाँ पर जो लोग थे वो सेफ थे, लेकिन ये चार दिन से लगातार बारिश हो रही, लोग के मन में डर बैठा हुआ है। मैं सरकार से और प्रशासन से मांग करूँगा कि मुख्यमंत्री राहत कोष से या जो हमारा आपदा प्रबंधन का जो एक बजट होता है सरकार का, उससे इन लोगों को जितना भी मुआवजा हो सके वो देना चाहिए सरकार ने। और हम खुद जाकर के एसडीएम साहब से हमने बात करी थी आज, तो उनने हमें बताया था कि हम पटवारी जी को भेज रहे हैं संबंधित क्षेत्र में और वो जाकर के लोगों की जितना नुकसान हुआ उसका जायजा लेंगे और बाकी जितना हो सके मुआवजा वो देने की हम कोशिश करेंगे।
ये दो दिन से तीन दिन लगातार जो बारिश हो रही है तो कुछ घर ऐसे हैं, कुछ जगह ऐसी है जो थोड़ा गहराई में है, जो मकान या जगह आगे दीवार सड़क ऊँची उठ गई है, लेकिन मकान थोड़े गहराई में रह गए तो उस वजह से उनके घरों में पानी भर गया है। कोई ऐसी बाढ़ वगैरह तो यहाँ आई नहीं है, लेकिन हाँ क्योंकि अतिवृष्टि हुई है तो उस वजह से कुछ घरों में पानी भर गया, जिसका घर घर जाकर निरीक्षण किया जा रहा है। और ये देखा जा रहा है कि लोगों का क्या सामान, कोई चीज़, कोई ऐसी, कोई मकान, कोई ऐसा क्षतिग्रस्त तो नहीं हो गया, कोई जन हानि या कोई माल हानि तो नहीं हो गई है, तो उसी का सर्वेक्षण चल रहा है। और जैसे जैसे हम पूरे गांव का सर्वेक्षण कर रहे हैं उसी लिस्ट बना रहे हैं और जिस लोगों का वास्तविक नुकसान हुआ है उनको हम सरकारी ओर से मुआवजा दिया जाएगा। लगभग अपने जो पूरे गांव में घूम के तो लगभग 38 घर ऐसे चिन्हित किए हैं जिनका वास्तविक नुकसान हुआ है। उनके लिए भी एक ऐसा है कि सरकार तरफ से दो मदद होती है गृह अनुदान की, हेतु सहायता, जिनका अगर मकान क्षतिग्रस्त हुआ है तो उनको गृह अनुदान से कुछ मदद दी जाएगी और अगर किसी को मकान का नुकसान नहीं है केवल सामान का तो हेतु सहायता से उनको मदद दी जाएगी।